तो क्लास, इस ट्यूटोरियल में हमें एक PROJECT बनाना है और PROJECT में आपको ये इवैल्यूएशन शीट बनानी होगी। तो इसका फर्स्ट लुक हम डिस्कस करते हैं। शुरुआत में क्या है, आपको स्कूल का नाम लिखना है और स्कूल के नाम के साइड में आपका लोगो रहेगा। स्कूल का नाम जो है मर्ज एंड सेंटर फीचर से लिखा हुआ है, उसी तरह उसके नीचे की लोकेशन और टाइटल भी मर्ज एंड सेंटर से बना हुआ है। फिर क्लास एंड सेक्शन लिखने के बाद आपको serial number, name, subject name, total और परसेंटेज लिखना है। रिमार्क इसलिए हटा दिया गया है क्योंकि वो एक compound if state compound if function से बना हुआ था और बहुत ज़्यादा कंपाउंडेड था, तो सिंप्लिसिटी के लिए हम इतना कर रहे हैं। इसके बाद आपको क्लास टीचर और प्रिंसिपल का सिग्नेचर के लिए नीचे स्पेस प्रोवाइड कराना है। तो कोई भी चीज़ बनानी होती है तो चलो एक नया वर्कबुक क्रिएट करते हैं। शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस न्यू एन। तो मैं अपने गवर्नमेंट मैं अपने स्कूल का बना रहा हूँ। मेरा पहला school government senior secondary school Tamalu, fine. फिर इसके बाद वो कहाँ पे था, तमालू कार निकोबार, और उसका लोगो बाय the way नहीं है मेरे पास, वो स्कूल अब बचा भी नहीं सुनामी के बाद। तो पिक्चर पे क्लिक किया, ओ सॉरी, मैं अपने मैं आजमगढ़ पब्लिक स्कूल का ही लोगो लगाने जा रहा हूँ। पिक्चर पे क्लिक किया, बहुत ज़्यादा मुझे ब्राउज़ करना पड़ेगा, मैंने उस फोल्डर को पहले ही ओपन कर लिया। तो मैं डायरेक्टली क्या करूँगा, यहाँ से उस फोल्डर में गया, ये लोगो वाली पिक्चर है मेरी, इमेज है मेरी, इसे कंट्रोल सी कॉपी किया और एक्सेल में आके कंट्रोल we, नहीं हो रहा है, कंट्रोल सी कंट्रोल we, चलो पिक्चर से ही इंसर्ट करना पड़ेगा पिक्चर। और तो फिर मैं क्या करूँगा, इस फोल्डर का एड्रेस बार में जाकर मैंने लोकेशन कॉपी किया और यहाँ एड्रेस बार में आकर लोकेशन पेस्ट करके प्रेस एंटर, डायरेक्टली मेरा वो लोकेशन ओपन हो गया है। ये रही मेरी इमेज, सेलेक्ट किया, क्लिक इंसर्ट, तो ये रही मेरी इमेज। ठीक है, तो लोगो है, इसको छोटा करना है, छोटा बनाकर मैंने इसको यहाँ पे डाल दिया। अब ओ सॉरी, इसको ज़रा पहले फॉर्मेट कर लेते हैं। फॉर्मेटिंग चलो बाद में फॉर्मेट करेंगे, छोटा सा इसको बस ऐसे यहाँ वहाँ रख दो। अब यहाँ पे सॉरी, ये P T one evaluation sheet है, तो periodic test one, periodic test dash one evaluation sheet दो हज़ार अठारह उन्नीस ना, और इसके बाद फिर क्लास एंड सेक्शन, Class and section. तो मेरा फेवरेट क्लास थर्ड भी था, इस वजह इस वजह से मैंने यहाँ पे थर्ड भी लिखा है और कुछ नहीं। इसके बाद serial name, serial number, name और सब्जेक्ट नेम हो गए, English, Hindi, math, science, social और कंप्यूटर, जी के, और कोई है, उर्दू, संस्कृत। इसके बाद टोटल और परसेंटेज। इसके बाद वन से लेके एट तक मैं लिख दे रहा हूँ, वन टू दोनों सेलेक्ट किया और यहाँ क्रॉस हेयर पकड़कर नीचे हमने ड्रैग कर दिया एट स्टूडेंट्स के लिए। अब ये जो नेम है अजय अल्बर्ट, इसके बाद अमान अगस्टिना, फिर हक्कू रिमिशा और शाहनीज़ एंड विजय। ठीक है, अब ये जो मार्क्स हैं इनके मैं डायरेक्ट यहाँ से कॉपी पेस्ट कर दे रहा हूँ, कंट्रोल सी और कंट्रोल we. ठीक है, ध्यान दीजिएगा, आप जिस सेल पर जिस सेल को सेलेक्ट करने के बाद पेस्ट करते हैं तो उस सेल से पेस्ट होना स्टार्ट होगा। और एक्टिव सेल किसे कहते हैं? जो सेलेक्टेड रहता है सेल, उसी को एक्टिव सेल कहते हैं। तो यहाँ पे हमने पेस्ट कर दिया। तो अब क्या करेंगे, टोटल टोटल का फॉर्मूला हो जाएगा सम यहाँ से लेकर यहाँ तक, पैरेंथेसिस क्लोज्ड, एंटर, और परसेंटेज में equal to total divided by one sixty percent, enter. तो दोनों फार्मूलाज को हमने सेलेक्ट किया, नीचे ऑटो फिल कर दिया, रिलेटिव रेफरेंसिंग से उन्होंने अपने आप को कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पे देखो परसेंटेज जो डेसिमल के बाद तीन तीन डिजिट तक जा रहा है, तो हम क्या करेंगे, ये पूरा कॉलम सेलेक्ट करेंगे। फॉर्मेट सेल्स के लिए कंट्रोल प्लस वन दबाया और नंबर में जाकर डेसिमल प्लेसेस हमें दो ही चाहिए, दो ऑलरेडी सेलेक्टेड है, जस्ट क्लिक ओके। तो यहाँ पे देखो सभी दो डिजिट हो गए, ओके, डेसिमल प्लेसेस के बाद। फिर इसके बाद क्या है, नीचे क्लास टीचर और प्रिंसिपल की साइन देनी है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, क्लास टीचर लिख दिया, फिर कॉलन लगाकर अंडरस्कोर, अंडरस्कोर आपको बैक स्पेस के दो साइड लेफ्ट में मिलेगा, टू कीज लेफ्ट में, शिफ्ट दबाकर आपको प्रेस करना है। और फिर इसके बाद उसी तरह यहाँ पे आपको प्रिंसिपल Okay done. तो चलो बेसिकली हमारा रेडी हो गया है। अब इसे फॉर्मेटिंग करनी है। तो हमें पता है कि इसको कितना सेल्स तक मर्ज करना है। ये आखिरी होगा ना, यहाँ तक फैला हुआ है। तो सेल रेंज सेलेक्ट किया, merge and center, size increase कर दें तो ट्वेंटी टू काफ़ी होना चाहिए। कंट्रोल प्लस बी, बोल्ड हो गया। इसको भी ट्वेंटी टू कर दो, no not twenty two, merge and center, और ये भी मर्ज एंड सेंटर हो जाएगा। और क्योंकि टाइटल है तो ये बोल्ड भी रहेगा। क्लास एंड सेंटर को, क्लास एंड सेक्शन को भी मर्ज एंड सेंटर करते हैं एंड बोल्ड। और अब लोगों को हम प्लेस कर देते हैं आसानी से। हो गया। इसे जो है ओ कैंसिल, इसे हमने पूरा सेलेक्ट किया। और देखो ये जो होम टैब में आपका normally border option, border bottom selected, bottom border selected रहता है। आपको यहाँ पे ड्रॉप डाउन मेन्यू पे जाके ऑल बॉर्डर्स कर देना है, ठीक है। और ये जो पूरा रो है, रो हेडर पे आप जब क्लिक करेंगे पूरा रो सेलेक्ट हो जाएगा। ये क्या कहते हैं, बोल्ड होना चाहिए और सेंटर अलाइन होना चाहिए। इसी तरह ये जो दो कॉलम्स हैं बोल्ड होंगे और सेंटर अलाइन। नेम जो है लेफ़्ट अलाइन रहे तो ही अच्छा लगेगा। और नेम का जो कॉलम है उसके विड्थ को बढ़ाना है, फाइन। अब इतना होने के बाद ये के और एल के कॉलम को भी बोल्ड और सेंटर अलाइन कर दो, हो गया। अब इस रो को भी हम बोल्ड कर देते हैं, हो गया। तो बेसिकली ये मेर, मेरा इवैल्यूएशन शीट तो तैयार हो गया, लेकिन प्रिंट से पहले मुझे चेक करना है कि क्या ये एक पेज में दिख आ जाएगा। तो उसके लिए आप ये पेज लेआउट टैब व्यू है, देखो ये बाहर चला जा रहा है ना, ये तीन कॉलम दूसरे पेज में चले जा रहे हैं। तो एम एस वर्ड के फीचर्स आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आप पेज लेआउट में जाकर ओरिएंटेशन में लैंडस्केप सेट कर दो, तो आपकी विड्थ की विड्थ का मेजरमेंट ज़्यादा हो गया और हाइट का मेजरमेंट कम हो गया। ये आपका लैंडस्केप मोड हो गया ओरिएंटेशन। या फिर आप चाहते तो पोर्ट्रेट में ही ओरिएंटेशन को पोर्ट्रेट करने के बाद ये सारे कॉलम्स को सेलेक्ट करते हैं और किसी भी कॉलम का आप अगर विड्थ कम करते हैं तो सारे कॉलम्स की विड्थ एक बराबर, सारे सेलेक्टेड कॉलम्स की विड्थ एक बराबर कम हो जाती। ओके, लेकिन ये बहुत ही कंजस्टेड लगता है, तो हम जो है ओरिएंटेशन को लैंडस्केप में ही रहने देंगे। इसके अलावा आपका जो टेबल है, आप अगर उसमें आप डिज़ाइन अप्लाई करना चाहें, ओ सॉरी होम टैब में जाकर, तो फॉर्मेट एज टेबल में जाकर आप ऐसा कर सकते हैं।
Okay, so this looks cool, doesn't it? Yeah. It might be an attribute to my school at Tamalu. It was awesome working with you. D F T B A.